तो आपका शरीर भोजन का एक ढेर है, छोटा या बड़ा। आपका मन प्रभावों का एक ढेर है, फिर से छोटा या बड़ा। इन दो ढेरों के बीच आप कहाँ हैं? आप इस तरह कीजिए, जो आप नहीं हैं उन सब चीजों को आप किनारे रख दीजिए। तो आज अगर आप सोने जाने से पहले हर वो चीज जो आप नहीं हैं उसे एक तरफ रख दीजिए, वो आपके लिए कीमती हो सकती है। आप उसके बारे में सोचिए, आपका घर, क्या वो आप हैं? ओह, मेरा घर, ठीक है, उसे लेकर आप बहुत भावुक हैं, मगर ठीक है, उसे एक तरफ रख दीजिए। आपका पति, क्या वो आप हैं? नहीं, ये आसान है, वो मैं नहीं हूँ। मेरे बच्चे, क्या वो मैं हूँ? ओ, थोड़ी मुश्किल है, मगर नहीं, वो मैं नहीं हूँ। वो आपको बताना शुरू कर रहे हैं। अगर वो बारह साल के हो गए हैं तो उन्होंने बता दिया होगा। तो जो कपड़े आप पहनते हैं, क्या वो आप हैं? नहीं। जो शरीर आप पहनते हैं, क्या वो आप हैं? नहीं। ये सब विचार और भावनाएँ क्या ये आप हैं? नहीं। सब कुछ जो आप नहीं हैं उसे एक ढेर में रखिए, भौतिक रूप से नहीं, दिमागी रूप से ये कीजिए। सब कुछ किनारे रख दीजिए। देखते हैं, हर दिन आप इसका अभ्यास कीजिए। एक दिन जब आप सफलता से हर चीज को एक ओर रख देंगे जो आप नहीं हैं, जो आप हैं वो वहाँ होगा। अगर आप नहीं जानते, ये कोई समस्या नहीं है। अगर मैं देखता हूँ मैं नहीं जानता, तो जानने की संभावना हमेशा होती है, है ना? मगर आप अपने बारे में एक भी चीज नहीं जानते। अब समय है, समय है कि हम ध्यान दें, क्योंकि आप जो भी जानते हैं आप उसे उसी तरह जानते हैं जिस तरह वो आपके मन के आसमान में दिखता है। आप कोई चीज किसी और तरह से नहीं जानते, हाँ या ना? तो आपको ये ठीक करना है। आप हर चीज को अपने मन के आईने में देख रहे हैं और आईना हिला हुआ है, मगर पहली चीज है आईने को सीधा करना, ताकि वो आपको हर चीज वैसे दिखाए जैसी वो है, किसी और तरह से नहीं। अभी सब कुछ इस तरह दिखता है कि आप किसी चीज से कैसे जुड़े हैं। हर पहचान ने आपके मन के आईने को बिगाड़ दिया है और वो आपको चीजें बिल्कुल अलग तरह से दिखाता है। सबसे पहले उन चीजों के बारे में बात करना बंद कर दें जिन्हें आप नहीं जानते।